नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज बात करने वाला हूं UPSSSC की कुछ भर्तियों को लेकर बहुत ही धमाकेदार खबर के संबंध में, और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। देखिए भैया, UPSSSC से सबसे पहले आपको दो ऑफिशियल नोटिस बहुत जल्द देखने को मिलने वाले हैं। और आपको बता दूं 20 नवंबर के पहले पहले, ठीक है, 20 नवंबर के पहले पहले ये दोनों नोटिस आपको देखने को मिल जाएंगे। अब वो नोटिस कौन-कौन से हैं देख तो भैया, एक तो नोटिस है आपका फॉरेस्ट गार्ड के मेडिकल का नोटिस, जिसको लेकर बहुत सारे छात्र परेशान हैं कि सर आखिरकार इसका मेडिकल UPSSSC कब तक कराएगा, है ना। तो इसके मेडिकल को लेकर भैया नोटिस आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है और पूरी पूरी उम्मीद करिए कि नवंबर लास्ट में या दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपका मेडिकल शुरू हो जाएगा और नोटिस आपको 20 नवंबर के पहले हर हाल में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और भैया दूसरा जो ऑफिशियल नोटिस होगा वो आपका होगा मुख्य सेविका की फाइनल उत्तर कुंजी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, मुख्य सेविका की जो अंतिम उत्तर कुंजी है वो भी आपको 20 नवंबर के पहले पहले देखने को मिल जाएगी। ये उत्तर कुंजी लगभग लगभग तैयार है, बस 3-4 दिन का समय और लगेगा इसमें और आपको जो है बहुत जल्द देखने को ये मिलने वाली है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं लेखपाल के कोर्ट केस को लेकर। तो भैया आखिरकार अब वो समय बहुत जल्द आने वाला है कि जब लेखपाल भर्ती का कोर्ट केस बिल्कुल फाइनल हो जाएगा। और इस कोर्ट केस को लेकर बहुत सारे छात्रों के अंदर ये भ्रम भी था कि जब तक कोर्ट केस क्लियर नहीं होगा तब तक UPSSSC इसका अंतिम परिणाम जारी नहीं करेगा। और हालांकि ये भ्रम बिल्कुल सच था, ठीक है ना, ये जो छात्रों का डर है ये बिल्कुल सच है कि जब तक कोर्ट केस फाइनल नहीं होगा तब तक UPSSSC इसका अंतिम परिणाम घोषित नहीं कर सकता। तो भैया एक पॉजिटिव खबर ये है लेखपाल भर्ती को लेकर कि इसी महीने के लास्ट में जो डेट लगी है उसी डेट को पूरी पूरी उम्मीद करिए कि लेखपाल भर्ती का कोर्ट केस का निपटारा हो जाएगा, ठीक है। और नवंबर में इसका आपका डीवी समाप्त है और इस बात के पूरे चांस हैं कि 20 से 25 दिसंबर तक आपका अंतिम परिणाम लेखपाल का जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो लेखपाल वालों को अब ज़्यादा वेट नहीं करना है, बस उनकी भर्ती का अब बिल्कुल निपटारा होने की तरफ है, है ना। नवंबर में डीवी खत्म, नवंबर में कोर्ट केस खत्म और दिसंबर में आपका अंतिम परिणाम, ठीक है।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं वन दरोगा भर्ती के फिजिकल को लेकर। तो इसका फिजिकल को लेकर अपडेट ये मिली है कि आपका ये जो फिजिकल है ये जनवरी में UPSSSC conduct करवा सकता है, ठीक है। पहले जानकारी दिसंबर की थी, लेकिन अब जो है UPSSSC इस के फिजिकल को जनवरी में करवाने की सोच रहा है, क्योंकि भैया दिसंबर में जो है UPSSSC के पास काफ़ी काम है, क्योंकि उसको कम से कम 4 से 5 परिणाम जारी करने हैं दिसंबर में, जो परिणाम लंबे समय से अटके हुए हैं। इसलिए वन दरोगा फिजिकल आपका जनवरी में चला गया है और आपको नोटिस भी नवंबर में देखने को मिल जाएगी, नवंबर लास्ट तक, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जूनियर असिस्टेंट के 5512 पदों की शॉर्ट लिस्टिंग को लेकर। तो ये एक बड़ी भर्ती है UPSSSC की और इस भर्ती का जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो आपको दिसंबर में देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर दोस्तों परीक्षा की बात करें कि जेई की परीक्षा कब तक होगी, तो इसकी परीक्षा जो है आपकी चुनाव के बाद तक हो पाएगी। चुनाव से पहले कोई उम्मीद नहीं है कि आपकी जेई की परीक्षा संभव हो पाए, ठीक है। तो जेई वाले जो है बिल्कुल ढंग से और आराम से तैयारी को आगे बढ़ाते रहें और अपना पूरा मेहनत करते रहें, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ऑडिटर की परीक्षा। हाँ, ऑडिटर की जो परीक्षा है 530 पदों को लेकर, तो ये परीक्षा आपकी पूरी पूरी उम्मीद है दिसंबर लास्ट में कंडक्ट होने की, ठीक है। पूरी पूरी उम्मीद करिए कि दिसंबर लास्ट में आपकी ऑडिटर की परीक्षा हो जाएगी, और अगर लेट हुआ तो 10-5 दिन जनवरी पकड़ सकता है, बाकी दिसंबर लास्ट में आप जो है इसकी तैयारी करिए दिसंबर लास्ट मान के, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीपीओ की परीक्षा को लेकर। तो वीपीओ की जो परीक्षा आपकी UPSSSC conduct करवाने वाला है वो जनवरी में कंडक्ट करवाएगा, है ना। और आपको मैंने पहले बता भी दिया कि दिसंबर में इसका होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि UPSSSC के पास काफ़ी काम है दिसंबर में और उसे नई एजेंसियों का चयन भी करना है, और जब तक नई एजेंसियों का चयन नहीं हो पाता तब तक UPSSSC एग्जाम कंडक्ट नहीं कराएगा। तो वीपीओ परीक्षा आपकी जनवरी में संभावित है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीडीओ की नई भर्ती को लेकर। तो पेट 2023 से आपको वीडीओ की नई भर्ती देखने को मिलने वाली है और ये भर्ती जो होगी इसमें कम से कम ढाई हज़ार के आसपास पद होने वाले हैं वीडीओ के, ठीक है। और ये भर्ती का विज्ञापन आपको पेट 2023 से 100% देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं वीडीओ के रिजल्ट को लेकर। वीडीओ 2018 री एग्जाम का रिजल्ट कब तक जारी होगा, तो इसके रिजल्ट को लेकर बता दूं आपको मैं, इसको रिजल्ट को लेकर बिल्कुल ढंग से UPSSSC काम कर रहा है और पूरा स्पीड के साथ काम कर रहा है, और पूरी पूरी उम्मीद करिए कि नवंबर लास्ट या दिसंबर की शुरुआत में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा।
बाकी मैंने आपको बता दिया, आप जो है एक ग्रुप बनाकर आयोग जाते रहिए अगर आप नवंबर लास्ट में अपना परिणाम चाहते हैं तो, वरना आपका परिणाम UPSSSC दिसंबर में तो जारी कर ही देगा, लेकिन अगर नवंबर में चाहते हैं तो भैया आयोग पर आपको दबाव बनाना पड़ेगा, अपनी बात आयोग पर जाकर रखनी पड़ेगी, तभी आपका परिणाम नवंबर में उम्मीद कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये हो गई आज की वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।